आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बिजनस शुरू करने के टेट्स यह तो जब भी हम कोई नया बिजनस शुरू करते हैं तो बिजनस प्लान, लोकेशन, निवेश, प्रॉफेट आदी के बारे में सोचते ही हैं लेकिन कभी आप नहीं सोचा है कि इतना सब कुछ प्लान करने के बाद भी कुछ बिजनस फेल की हो जाते हैं आज इस वीडियो में हम उन महत्तवपूर्ण बिदू के बारे में बात करेंगी जहें हम बिजनस शुरू करने से पहले नजर अतास कर देते हैं चलिए जानते हैं एक स्टार्टप पर या नया बिजनस शुरू करने के लिए किनकिन बातों पर गहन चिंतन करना आवश्चक है Sellable Idea versus Passionate Idea Business Idea बड़ा बिजनस करने के लिए Passionate Idea की जगा, Sellable Idea की वेल्यू सबसे अधिक है आप किसी चीज में चाहें जुतने एक्सपोर्ट हों लेकिन यदि आपका आइडिया सेलेबल नहीं है तो आप एक बड़ा बिजनस नहीं बना सकते याद रखें आपका बिजनस आइडिया ऐसा होना चाहिए जो बिजनस में ट्रांसलेट हो सके रेवन्यू जनरेट कर सके प्रोमोटर्स की इंकम को दिन दूनी राद चौगनी बढ़ा सके स्टेक्षोल्डर्स को रईस मना सके छोटी सी शिरुवात से एक सब्राज्य में बदल सके इसके लिए जब भी आप बिजनस शिरु करने की सोचें तो ये जानने की कोशिश करेंगे आपका बिजनस आइडिया कितना स्पेशल है कितना प्रॉफिटेवल है अपने बिजनस आइडिया को जाचें यदि आप अपना स्टार्ट अप शुरू करने जा रहे हैं या शुरू कर चुके हैं और फंडिंग के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं तो सबसे पहले ये जाचें कि आपका आइडिया सेलेबल है या पैशनेट यदि आपका idea sellable है तो हर कोई आपके साथ जुड़ना चाहेगा और यदि आपका idea passionate है तो आपको business बनाने में बहुत समस्या आएगी तो सबसे पहले आपका idea sellable idea यानि कि बिकने के लाइक होना चाहिए इनोवेटिव idea versus problem solving idea इनोवेशन के नाम पर बहुत से business खुल जाते हैं लेकिन कुछ समय बाद वो फेर हो जाते हैं याद रखें आपका innovation किसी बड़ी opportunity का दरवाजा कोलता हो किसी बड़ी problem को solve करता हो यदि आपके business innovation में ये दोनों बातें solve करने के एक्षमता है तो आपका innovative business idea चल सकता है याद रखें innovative idea उसे ही बोल सकते हैं जो लोगों की समस्याओं को दूर कर सके smart work करने में मदद कर सके, कम से कम मेहनत करने में मदद कर सके, कम से कम खर्च होने में मदद हो सके life को और business को smooth बना सके, ठाला कि बहुत से लोग innovative idea के नाम पर business तो शुरू कर लेते हैं, असल में वो business जादा लंबा चलने लाइक होता नहीं है इसलिए भी बहुत से business फेल हो जाते है small market idea versus big market idea अगर आप small market idea वाला business शुरू करते हैं, तो वो बेहत limited लोगों तक ही सीमित है और कुछ सालों बाद खत्म हो जाएगा यदि खत्म ना हो, तो भी small market idea अधिकलाब नहीं दे सकता ऐसे में जब भी business शुरू करें, तो big market को ध्यान में रखकर शुरू करें आइडिया ऐसा होना चाहिए जो बहुत से लोगों की प्रॉब्लम को सॉल्व करें आइडिया जियोग्रफी, barrier, language barrier वाला ना हो, बड़ा आइडिया उसे ही बूल सकते हैं जो किसी रज्य, शहर, भाशा, संस्कृति, आदी से बंधाना हो वो सबकी प्रॉब्लम को समझने वाला और सॉल्व करने वाला हो अब आप बिजनस शुरू करते हैं तो कई आइडिया आपकी दिमाग में होते हैं जिसमें आप कंफ्यूस हो जाते हैं कि पहले किस पर काम किया जाए आपको अपनी आइडिया से जुड़े सबी पैरामीटर्स को समझना है और फिर आइडिया जुनना है बाकी कि आइडिया को अपने दिमाग से डिलीट कर दें एक आइडिया पर पूरा फोकस करें और उसे सेलेबल बनाएं किसी भी बिजनस को शुरू करने से पहले ये समझ लें कि क्या आप अकेली सबारी करना चाहेंगे कई बार ऐसा होता है कि लोग सोचते है कि मेरा आइडिया है मैं क्यों किसी को εκuitिट हुँ सारा profit या shares मैं अकेले रखुँ लेकिन आपको ये समझना होगा कि दुनिया की जितनी भी बड़ी बड़ी कमपनीज हैं उनमें एक से अधिक लोग जुड़कर बिजनस बना रहे हैं। इसका कारण ये है कि एक विचार से अच्छा है कई विचार को एक करना और उन विचारों से कुछ बनाना। तो आज आपने जाना है कि बिजनस शुरू करने से पहले आपको किन-किन पहलों उपर चिंतन करना है जिससे भविश्य में आपका बिजनस फेलना हो।